हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ कुछ motivational स्टोरीज जो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। जी हाँ दोस्तों, आज हम आप ऐसी आज ऐसी success स्टोरीज़ के बारे में बात करें, तो कुछ ऐसी कहानियों के बारे में बात करेंगे जो कि आपकी जो ज़िंदगी को एक नया मोड़ दे सकती है। जैसे कि आपको पता है कि 2019 आने वाला है और इसके साथ ही नए साल की शुरुआत के साथ ही अपन ये डिसाइड करते हैं कि अपन इस साल अपन कुछ नया हासिल करेंगे, कुछ लक्ष्य हासिल करेंगे, कुछ रिजोल्यूशंस की लिस्ट बना लेते हैं, लेकिन अपन उनको प्राप्त नहीं कर पाते हैं क्योंकि अपनी धारणा ही ऐसी हो जाती है कि अपन बार बार फेल फेल होते रहते हैं, तो अपनी धारणा ही ऐसी हो जाती है कि अपन ये काम कर ही नहीं पाएंगे। अपन बार बार कोशिश करते हैं लेकिन फिर भी फेल हो जाते हैं। तो इस जो ये अपने बाउंड्रीज बनाई उसको कैसे तोड़ें और किस तरह से अपनी सोच को बदलें, तो यही कुछ कहानियाँ मैं आपके लिए लेके आई हूँ इस वीडियो में। तो ये पूरा वीडियो देखें और कमेंट के जरिए मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये स्टोरी कैसी लगी। तो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। ये कहानी साबित, मैं ये जो कहानी आपके साथ शेयर करूंगी वो आपके आ, साबित करेगी कि असंभव कुछ भी नहीं है, नथिंग is impossible. Yes दोस्तों, life में जो अपन जैसा सोचते हैं वैसा ही होता है। तो अगर अपन सोचते हैं कि अपन कुछ कर सकते हैं तो अपन ज़रूर कर सकते हैं। अगर अपन ने सोच लिया कि अपन नहीं कर पाएंगे तो वो अपने इम्पॉसिबल वो चीज़ पहले से ही हो जाती है। कि वही होता है ना कि जैसे कि युद्ध लड़ने से पहले ही हार जाओ, वैसी वाली स्थिति हो जाती है। जब तक युद्ध लड़ोगे नहीं तब तक कैसे पता चलेगा कि अपन हारे हैं या जीते हैं। तो पहली जो स्टोरी है वो है कि जब हाथी का एक छोटा बच्चा, आपने सुनी ही होगी ऐसी कहानियाँ तो, लेकिन आप फिर भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। जब हाथी का छोटा बच्चा छोटा होता है तब उसे पतली कमज़ोर रस्सी से बांधा जाता है। हाथी का बच्चा छोटा एवं कमज़ोर होने के कारण उस रस्सी को तोड़कर भाग नहीं सकता, लेकिन वह वही हाथी का बच्चा बड़ा और शक्तिशाली हो जाता है तो भी सेम वही कमज़ोर रस्सी से बांधा जाता है जिसे वह आसानी से तोड़ सकता है। लेकिन वो क्यों नहीं तोड़ पाता? क्योंकि वो मानता है कि जैसे मैंने बार बार कोशिश करता हूँ फिर भी मैं फेल हो जाता हूँ, ठीक है। तो वह बार बार रस्सी को छुड़ाकर भाग, जब वो छोटा होता है तो वो भागते भागने की कोशिश करता है, लेकिन वह कमज़ोर होने के कारण उस पतली रस्सी को तोड़कर नहीं जा सकता। आखिरकार वो लास्ट में यही मान लेता है कि रस्सी नहीं टूट सकती। हाथी का बच्चा बड़ा होने पर भी यही समझता है कि वह रस्सी को तोड़ नहीं सकता और वो कोशिश ही नहीं करता। इस प्रकार वह गलत मान्यता धारणा बना लेता है कि ये छोटी सी रस्सी ही उसकी दुनिया है और वो इसको नहीं तोड़ सकता, जबकि वो दुनिया का सबसे ताकतवर जानवर है, ठीक है। दूसरी स्टोरी मैं आपको शेयर करना चाहूँगी कि वैज्ञानिकों के अनुसार भौरे का जो शरीर होता है वो बहुत बड़ा होता है और वो साइंटिफिक एक मान्यता माने तो वो कभी नहीं उड़ सकता, लेकिन भौरा को इस बात का पता नहीं होता कि वह ये कि वह नहीं उड़ सकता। वो बार बार तितलियों को देख के ये सोचता है कि मेरे भी पंख हैं और मैं उड़ सकता हूँ, और वो बार बार कोशिश करता रहता है, बार बार गिरता रहता है और फिर आखिरकार वो उड़ने में सफल हो जाता है। तो एक साइंटिफिक ये प्रूव्ड है कि भंवरा नहीं उड़ सकता, साइंटिफिक एक प्रूवन उसके अकॉर्डिंग तो, लेकिन भंवरे की एक सोच है, वो इस मान्यता को नहीं मानता, उसको नहीं पता कि भाई मेरी बॉडी ऐसी है कि मैं नहीं उड़ सकता, लेकिन फिर भी वो उड़ता है क्योंकि उसने इस मान्यता को मतलब माना नहीं और वो अपनी अपनी इच्छा शक्ति को वो सफल बनाने में कामयाब हो जाता है। ठीक है, तीसरी अपन तो दोस्तों इस तरह जीवन में नामुमकिन कुछ भी नहीं है, nothing is impossible in life. नामुमकिन शब्द मनुष्य ने ही बनाया है। जब एक और स्टोरी मैं सुनाना चाहूँगी कि जब टेलीफोन और रेडियो को आदि का आविष्कार नहीं हुआ था तो दुनिया और इवन साइंटिस्ट ने भी ये मान लिया था कि आवाज़ कुछ ही समय में सैकड़ों किलोमीटर तक पहुंचना नामुमकिन है, मतलब कि कुछ सेकंड में अपनी आवाज़ कि, किलोमीटर तक नहीं पहुंच सकती। लेकिन अब जो मोबाइल अपन यूज़ करते हैं उसमें जो आवाज़ आती है कितने अपन दुनिया के किसी भी कोने में हो अपनी अपनी आवाज़ पहुंचा सकते हैं। तो ये साइंटिफिक जो प्रूवन चीज़ें थी उनको भी वो भी पॉसिबल हुई ना कि आवाज़ नहीं पहुंच सकती, फिर भी पहुंचती है। इसी तरह जब तक विमान का आविष्कार नहीं हुआ था तब तक विज्ञान जगत भी यही मानता था कि मनुष्य आकाश में उड़ना संभव नहीं है। लेकिन जब राइट बंधुओं ने विमान का आविष्कार किया तो ये असंभव संभव में बदल गया। इस पे एक मूवी भी बनी है, वो मूवी का नाम मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। एक मूवी बनी है जिसमें वो बार-बार कोशिश करता है एक बनाने की, ये जो उड़ने का वो उड़न खटोले जैसे टाइप कुछ चीज़ बनाने की कोशिश करता है, लेकिन वो असफल हो जाता है। लेकिन लास्ट और उसको सब पागल कहते हैं, लेकिन वो मानता है कि मैं इस एक दिन जरूर सफल, सफल होऊंगा। और वो लास्ट में इस मूवी के जो क्लाइमेक्स में है वो लास्ट में इसको प्रूव कर देता है और वो विमान बढ़ा-, बनाने में सफल हो जाता है। इसी तरह आपने जो महान क्रिकेटर हैं जिसे क्रिकेट का भगवान कहा जाता है, सचिन तेंदुलकर, उनकी बात करते हैं। वनडे क्रिकेट में के इतने बड़े इतिहास में 2010 तक एक भी दोहरा शतक नहीं लगा पाए थे वो, ठीक है। और दुनिया में अब तक किसी ने भी दोहरा शतक नहीं लगाया था वनडे में, लेकिन सचिन तेंदुलकर ने दोहरा शतक लगाने के 4-5 वर्षों में उन्होंने 2010 में यह दोहरा शतक लगाया था। और ये मतलब कि, अ, ये, अ, प्रूव हो गया कि दोहरा शतक लगाना भी कोई, अ, वो मुश्किल काम नहीं था। वो इस धारणा को सचिन तेंदुलकर ने तोड़ा था, इसीलिए उनको, अ, क्रिकेट का गॉड कहा जाता है। और इनके जस्ट 4-5 साल बाद में ही 7 और दोहरे शतक मतलब डबल सेंचुरीज लगे। मतलब कुछ, कुछ और क्रिकेटर्स ने भी इस धारणा को गलत साबित कर दिया कि वनडे में भी दोहरे शतक लग सकते हैं, ठीक है। तो ये, अम, इतने सालों के जो क्रिकेट का जो इतिहास था उसको सचिन तेंदुलकर ने तोड़ा, उस रिकॉर्ड को तोड़ा। और ला-, बाद में 6-7 क्रिकेटर और थे जिन्होंने सिर्फ 4-5 साल के ड्यूरेशन में ये रिकॉर्ड कितनी बार तोड़ दिया। तो क्या ये संयोग मात्र था? ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि 2010 से पहले जब किसी ने दोहरा शतक नहीं लगाया था तो ये सबकी मान्यता बन चुकी थी कि दोहरा शतक लगाना बहुत ही मुश्किल है।
क्योंकि अभी तक इस रिकॉर्ड को किसी ने नहीं तोड़ा था। ये नामुमकिन सा लगता था, लेकिन जब सचिन ने दोहरा शतक लगाया तो सबकी मान, मानसिकता बदल गई और फिर दूसरे जो क्रिकेटर्स थे उनको भी एक motivation मिला कि भाई जब सचिन कर सकता है तो हम भी कर सकते हैं। तो इस वजह से चार पाँच वर्षों में ही सात और दोहरे शतक लगे, जबकि अब तक ये रिकॉर्ड कोई नहीं तोड़ पाया था। तो सचिन तेंदुलकर ने ये दुनिया में ये जो लोगों की सोच बनी थी उसको तोड़ा। तो जो अपनी जैसे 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 अपन अपनी सोच होती है उसमें ऐसे ही अपन success होते हैं। इस दुनिया में नामुमकिन कुछ भी नहीं है। नामुमकिन हमारा भ्रम है या गलत मान्यता है जो आखिरकार गलत ही साबित होती है। ठीक है, हम वो सब कर सकते हैं जो हम सोच सकते हैं, हम वो सब सोच सकते हैं जो आज तक हमने नहीं सोचा। तो अगर आपने अब तक नहीं सोचा कुछ बड़ा करने का तो ये स्टार्ट कर दें। ये कहानी शायद आपकी life में एक नया मोड़ लेके आए। हम गलत धारणाओं जो बना लेते हैं उनको तोड़ें और जो जैसे कि मैंने बताया कि असंभव कुछ भी नहीं है, सब कुछ संभव है। अपन जो हम आज जो भी हैं वह हमारी सोच का ही परिणाम है। हम जैसा सोचते हैं वैसा बन जाते हैं। We become what we think. असंभव या गल नामुमकिन हमारी सोच का ही परिणाम है। हमारे साथ वैसा ही होता है जैसा हम मानते हैं और विश्वास करते हैं। जैसे कि सचिन तेंदुलकर ने ये माना कि मैं दोहरा शतक लगा सकता हूँ तो वो लगा सकते हैं। भौरा ने माना कि मैं उड़ सकता हूँ तो वो उड़ सक मतलब वो उड़ पाया, वो सफल हुआ। और हाथी के जो बच्चा था उसने मान लिया कि मैं इस रस्सी को नहीं तोड़ सकता तो वो नहीं तोड़ पाता। वो आज तक उसके दिमाग में है और वो ऐसे ही चलता है। तो ये हम पर निर्भर करता है कि हमें हाथी की तरह अपनी सोच का गुलाम रहना है या फिर भौरे की तरह स्वतंत्र होके उड़ना है और अपने लक्ष्यों को प्राप्त करना है। अगर हम मानते हैं कि हम स्वयं पर विश्वास करते हैं, हम कुछ भी कर सकते हैं, तो हमारे लिए नामुमकिन कुछ भी नहीं, नथिंग इज़ इम्पॉसिबल. तो ऐसी स्टोरीज, ऐसी मोटिवेशनल वीडियोस हम Educhamp लाइव क्लासेस पे लेके आते रहेंगे, जो कि आपकी ना कि आपके एग्जाम्स में बल्कि आपकी life में भी आपको एक नया मुकाम हासिल करने में आपकी सहायक।